तुसी वेखरे हो जस्ट पंजाबी मेहत होडे नाल हरकी इरत से इंगालू वालिया नौर्थ अमेरिका देवेच वजदे सारे दर्शकानू प्यार अते अदब सहत सत्रियकाल लेके हाजरा जी तोड़ा हर्मन पैरा प्रोग्राम आजदा मुदा इस मजदे उते उना सारे मसल देंदी कल होंती है और की कुछ आवाज इंटरनेशनल प्लाटफॉर्म ते आ रही है वह सी कर देवियां वीकेंड दे होते कहीं सारे मुसले सामने आए जद रसी कल नौर्थ अमेरिका दी कर दिया हाल फुलाल देविच सरगर्मी है प्रेजिडेंशल इलेक्शन तो लेके चल रही है हन और हजे वी है मुल्क कोविड नाइंटीन तो बार निकल लंदी जड़ी तज़्वीज है ओवी प्रेजिडेंट ट्रम्प वलों रखी जा रही है सिरफ अमेरिका ही नहीं साड़ी मदर लैंड पंजाब ते साड़े उस मुल्क दे विच इंडिया दे विच की को जो हो रहे है ओवी जानना बहुत जरूरी है दो में दे विच एस्टम की रिष्टे हन दो में दे विच और वले समय दे विच की रिष्टे होंगे एवी जानना बहुत जरूरी है अज मिरनाल जड़े पैनलिस्ट गेस्ट और जड़े एज महमान मिरनाल इस मंच दे उते उना तो गल करना और तो हड़े जड़े सवाल ने इस मंच दे रही उना तक पहुंचोने ऐसाड़ी जिम्मेवारी है आज जासी जिम्मेवारी नो समझ दे हुए इस मंच दे लिए आए हैं कॉंसल जनल आफ इंडिया रंदीर जैसवाल जो की नियूली अपॉंटेंड हुए ह इंडिया आते यूवर्ज दे रिलेशनशेप वारे कहीं सारे सवाल होनगे बिजनसेज नो लाएके कहीं सारे सवाल होनगे सिख मसल्या नो लाएके अच इस मंच दे उना सारे सवालां दी असी छानबीन भी करांगे गलबात भी करांगे और जरांदी कोशिश करांगे गवर्मेंट ऑफ इंडिया, कॉंसल जनल ऑफ इंडिया, रंदीर जैस्वाल इस मुतलग की कुछ कहना चाओंदे हन और ओकी में फील कर रहे हन न्यू यॉक दे वेच आके कहीं सारे डिपार्टमेंट्स दे विच उनना दी नुक्ती होई है गवर्मेंट ऑफ इंडिया दे विच किते किते होई ओव इसी जानागे मैं इस मंज़ दे होते ज़्यादा समाना लेंदे होया स्वागत करदा, कॉंसल जनल ऑफ इंडिया, रंदीर जैस्वाल वी वेलकम यू सर्थ सत्रीकाल, नमस्ते तो यू और तो आज दा मुद्धा होएगा की ओन वाले समय दे विच आसी कॉंसल जनल ऑफ इंडिया न्यू यॉर्क तो की कुछ उमीदा रख सकते हन और रंदीर जैस्वाल होरा ने किते सर्व किता पहला और किते किते हो रहे, वो ब्रीफ इंट्रोडक्शन में पहला रंदीर जैस्वाल होरा तो ले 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 ना, उस तो बाद आसी इस प्रोग्राम नो इसे तरह किना जारी रखांगे सर, कहां कहां आपकी जो है अपॉइंट्मेंट्स होई और आज लंबा समा हो गया कि हम देख रहे थे कि जो हमारे पहले कांसल जर्नल थे वो अब जाएंगे और नए कांसल जर्नल आएंगे और आप अब आए हैं, सो प्लीज हमारे वियूर्स को बताईए थैंक यू हर्किरत, मैं इंडियन फॉरेंज सर्विस में बीस साल से ज़्यादा कर रहत हूँ इस दोरान मैंने पोर्टुगल में समय गुजारा है, तीन साल वहां पर अमबसी में काम की है उसके बाद मैंने क्यूबा में हमारी अमबसी जो है, वहां पर तीन साल काम किया है, तीन साल से ज़्यादा उसके बाद मैं इंडिया में बीच में गया और बाद में फिर यूएस में मैं यहां जो हमारा डिलिगेशन है पर्मनेंट मिशन अफ इंडिया टो दो यूएन मैं उसमें वहां पर मैं था तीन साल के लिए और फिर दक्ष्ण अफरीका में जोहानस बर्क्ष में वहां कौंसुल जनल के नौते वहां मैंने सर्फ किया है और अभी आने से पहले यहाने से पहले में राशपतीजी के सच्छीवाले में वहां उनकी जातनी इंटर्नेशनल रिलेशन उसका मैं करभार देख रहा था और ये मैं New York में आके मुझे बड़े खुशी है, ये मैं दूसरी बार है कि मैं New York में आया हूँ और अपनों के बीच में आके यहाँ पर भारतिय संवुदा है उसको मैं अपना ही मानता हूँ, अपने परिवार की तरह मानता हूँ, उनके बीच में आके मुझे बहुत अच्छा, बहुत अनन्दित लग रहा है तो वेदर जो है नियू यॉर्क का वो आपको कैसा लग रहा है यहां पर इंडियन डाइसपोरा, सिख डाइसपोरा आप से मिल रहे होंगे तो आपको क्या लगता है कि उनके अंदर क्या भावनाई हैं? मैं उन सभी के लिए मैं तो अभी आया हूँ, कोविट के बीच में ही आया हूँ इंडिया से, उन सभी के लिए उनके परिवार जनों के तरफ से, उनके दोस्तों के तरफ से, उनके लिए नमस्ते, परणाम और उनके लिए ग्रीटिंग्स लेके आया हूँ, यहां आके बहुत तादात बहुत मजबूत है, बड़े तादात में लोग हमारे हम मौजूद है और अमरीका के हर फील्ड में, हर शित्र में, चाहे एकोनॉमी हो, चाहे टेकनॉलजी हो, चाहे पॉलिटिक्स हो, चाहे सोशल वर्क हो, हर शित्र में कल्चरल वर्क हो, कल्चरल सेग्मेंट हो समा हर देश में जहां भी हैं। वहाँ पर इलोने अपने लिए बहुत अच्छा नाम कमाया है। और इससे हमारा सरउचा होता है। इंडिया में, भारत में, हिंदुस्तान में हम सब लोग का सरउचा होता है। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा कि सिख डायसपोरा के लिए आप क्या कहना चाहेंगे सीख डायसपोरा के साथ हमारा बड़ा अच्छा तालमेल हमारी बहुत अच्छी दोस्ती है कॉंसलेट के साथ मिलना जुलना रहा है हम लोग साथ में बहुत कुछ किया है पिछले साल आपको याद होगा हम गुर्णनक देव जी एक पाँच सो पचासवी वरशगांट मना रहे थे साथ में मिल के बनाया था उसके अलावे कई एक चीज़े हम लोग ने साथ में की एक ट यारी और साथ मिलकर काम करना साथ मिलकर चरना यह तो यहां का एक तरीके से रोजमर्य का काम है और हम लोग बड़े खुशी है कि आप लोग के साथ काम करने का यह मौका मिलता है सवाल कई होनगे हैं जो की गवर्मेंट ऑफ इंडिया आते कांसल जनल ऑफ इंडिया दिगाल करिये ओना दा विरोध भी कार दिया हैं उना दा की बनू और उना दे की मसले हैं ओवी आजिस मच दे रखे जानगे रखे जानगे की विरोध क्यों और विरोध किस गालदा ओवी आजिस मच दे उते सवाल रखे जानगे सवाल एवी रखे जाऊंगे और वले समय दे विच इंडो यूवस जड़ा फ्रेंडशिप हैगी है पामियो डॉनल्ड ट्रंप अते नरेंदर मोधी दे विच हुए उने दी फ्रेंडशिप और वले समय दे विच की सानू ऐसास कराऊं दी है या फिर की सानू दस दी है एवी सवाल होंगे सवाल होनगे कि और वले समय देविच कॉंसर्ट जनल ओफ इंडिया रंदीर जैसवाल केड़े केड़े प्रोग्राम उड़ी करनगे जिवे इन्होंने दसे किसे खड़ाय सब रहनों लाके वचन मंद हन और जे किसे नूँ भी कोई सवाल है गए तो कॉंसर्ट जनल ओफ इंडिया देविच सिद्धी गल कर सकता है सवाल होनगे जेड़े पासपोर्ट दी काला बजारी होनदी है वीजे दी काला बजारी होनदी है उदा की बढ़ों एही रवेगा आज दा मुद्धा लगातार इस प्रोग्राम नो रखांगे जारी कॉंसर्ट जनल ओफ इंडिया रंदीर जैस्वाल होनदे नाल इस ब्रेक टों उस बार बें बड़क माणी स्वालत भी जागत है स्वागत है मैंनु पता तुसी पंजाबी समझ भी लेने हो पर तुसी जवाब जड़ा अपना हिंदी देवज दे साकने हो लेवल जड़ा है और देविच नहीं पहुचा पाए की तो नहीं लगदा की जड़ी मिनॉर्टीज नहीं आज भी इंडिया देविच महफूज नहीं हन जसकर के अज विरोध भी जड़ा हो न्यू यूर्क देविच भी वेखर नू मिल दा मैं तो सबसे पहले ये कहना चाहता हूं कि इंडिया जो है एक लोगतंत्र है एक डिमोक्रसी है लोगतंत्र में डिमोक्रसी में सबसे बड़ी ताकत लोग की होती है और डिमोक्रसी लोग चलाते हैं हम लोग प्रतिबंध हैं कि सब लोग को लेके छोटे बड़े उपर बाएं दाएं हर समुदाए के लोग को लेके हम चले और हम पने देश को बनाएं यह हमारा संकल्प है हमारा कॉंस्टिशन हमको यह अधार देता है हमारा डिमक्रसी हमको अधार देता है कई बार होता है किसी को कोई गिला शिक्वा हो जैसे परिवार में होता है तो उसके के सब्वाले दिनों में आज के दिन में हम नए नई इचीज़े कर सकते हैं. स्टारट आप के दुनिया हो, एग्रिडर्विकल्चरल में नई चीज़े करनी हो, इंॅड। हम मेंने नई चीज़े करनी हो, चानने ना Seems की दिन है, ढूलेज एकनोमी का हम पर दिन है, हम चांद साइटी, प्राइविट सेक्टर, सब लोग मिलके, सारे सब अधाये, सीख समधायक, खासकर हम लोग के हाँ, इंडिया में, बड़े मजबूत मेहनत कर्ष्ट लोग माने गए हैं, तो पंजाब मिती तरक्की हो रही है, पंजाब में लोग मेहनत से और पंजाब में नहीं सिर् जो युगदान है समाज में, वो दिखता है, और उससे हम लोग बड़े, हम लोग को बहुत सक्ती मिलती है, देश को बहुत सक्ती मिलती है, तो मेरा यह मनना है कि हम लोग साथ मिलके अगर आगे बढ़े तो बहुत अच्छा रहेगा, सब को अच्छा रहेगा, सब को अच् 1984 सिख जैनो साइड नू लाएके बढ़ियां सारीयां उन्हानू हजवी जदो इस बारे सोच दे हन तौना दे हन जुवा जान दे हन और जेडियो तराजदी कौम देनाल हुई सी उन्हों नहीं पुल पान दे वड़ी गिंदती दे वच सिख डे प्रेड जेडी है गी है वो 1984 स पहले तो भी बताना चाहूँगा कि 1984 सी खरायट का जो केसे थे हमारे कोट पे उसमें जो लोग थे उनको इंप्लिकेट किया है उनको सजा सुनाई गई है और इससे मेरे ख्याल से हमारे लोग जो बाहर में है जिनको दर्द पहुँचा है उससे उनको काफी कम से कम ये आश व को लोगों को मिला है उसके अलावे हम लोगों ने जह भी निर्ने लिया है कुछ दिल पहले सरकार नि निर्ने लिया कि जतने भी पुराने और एसाइलम के कैसिस थे होगरा उससस भी लोग आए सब को पासपोर्ट देंए का हम लोगों कोई आदमी जो पुराना जिस Chili आ कोई रिस्रिक्शन नहीं है वो हमारे पास आ सकते हैं हम उनको पासपोर्ट देंगे और वो सब लोग अगर इंडिया जाना चाहते हैं यहां के निशनल्टी ले लिया है उन्होंने तो उनको वीजा देंगे वो हमारे पास आए अपलाई करें और जिना ने तो अड़ा के आप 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 आपलाई करना है वीजा के लिए पास कूट के लिए वो करें और हम फिर उस प्रसेस को आगे ले जाएंगे को इसमें जो पहले रोक था उसमें वो सब चीज हटा दिया गया है कहीं कवाल थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है लेकिन जाहतर केसेस में अब कोई मसला नहीं रहा सब लोग पासपोर्ट अपलाई कर सकते हैं सब लोग वीजा लेने के लिए आ सकते हैं आपनी एप्लिकेशन दे सकते हो और अंदीर जैसवाल जड़े ने वह बकाइदा तो आड़ी एप्लिकेशन दे उते जरूर नजर पाउनगे उन्हों वेखन गे और जरूर कोशिश इननने अज किती है इस मंच दे लिक काईदा क्योंकि ऐसी हमेशा कहनदी ہے सबीधन दे जमीन आसमान दा परक होनदा है ता अज एलान कीता है बकाइदा इस लाइफ प्रोγराम दे विच किजेकर तुसी असालम लेती है तुसी इंडिया जा सकते हों तो अनुं लग दा कोई भी तुनु प्राब्लम है गी तुसी राप्ता कर सकते हों वेबसाइट जेडी है कांसर जनल ओफ इंडिया दी ओ तुसी उते विजट कर सकते हों नुई यॉर्क दी जाके तुसी अपनी अप्लिकेशन जडी है वीजे दी, ओ फॉर्म फिल कर सकते हैं, वो देरी जान का रहे लिए तुसी अनू कॉल भी कर सकते हूं कि अन्या में अन्या में अनू दी कर साथी कर सकते हैं, जान कि आले कि आण लिए, साथग साधा दाझना ड़्या, जान के शुषिस अनू कर साधा राखै का अनू कि वह बाता बड़ी, एक खुशी मिली गी के लिए चटार पूर लां गा। वो खोलया गया। सो हुन COVID-19 करके, you know, some of the pilgrims जिकान गो to Pakistan but in future, if everything gonna happen in a right way, do you think that Kartarpur corridor will open again? See, this decision has been taken because of COVID-19 and it is our expectation that once the COVID-19 pandemic recedes the Kartarpur Peace Corridor will again be open for people to visit and to seek blessings of Kartarpur Sahib, that is our expectation but COVID-19 has made life hell for everybody it has thrown normal life out of gear, so I hope people will understand that it is in the interest of people themselves that you restrict your movements, so that we can keep the virus away but it is our expectation that Kartarpur Sahib, we can all seek the blessings of Kartarpur Sahib, let me tell you that I also wanted to go to Kartarpur Sahib, but I had made my plans with some elderly people in India to go to Kartarpur Sahib but I could not go because of COVID-19 right so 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 वाल हो रहानाल कई सारे और वी सवाल हो रहे हो दो हैं सब तो वड़ा इशू स्टेंब पंजाब दे बच जड़ा है इंडिया देविच फार्मर्स बिल्लू लाया के हैँ फुरू घौंडवा अपणी दरख्वास्त देना चांदे हन गवर्मेंट आप आंडिया नू ओदल यह नहीं की प्लांस बढ़ाएं हन ओवी इस मज़ते जानागे क्योंकि कॉंसल जर्नल ऑफ इंडिया दी सब तो एहम जिम्यवारी हों दी है ब्रिज हों दे हन पार सरकार अति थ्वाड़े विच ए थ्वाड़े ले कम करने थे यह उन्दे हन और तो आड़ी जो वी यां समस् सरकार नो थे पोंचन ताकि उन्हानों भी पता लगे कि जड़ा इंडियन डाय सपोरा सिक डाय सपोरा है ओपार सरकार तो की चाहूंदा है इससे नो लाके इस प्रोग्राम नो रखांगे जारी लगतार जारी है साड़ा अजदा मुद्दा पासपोर्ट नो लाके ही नहीं इमिग्रेशन नो लाके ही नहीं अज फार्मर्स बिल नो लाके भी बकाइदा जड़ी है गी है और डिबेट चल रही है कि चाहूंदा है लगतार सवाल जारी है इस प्रोग्राम दे होते पासपोर्ट नी काला बजारी नो लाके भी मैं सवाल करांगा लेकिन सबतों पहला सवाल है गा फार्मर्स बिल जवेकि असीज़ गलनू मन दे है कि पंजाब दी और पूरे पार तदा अंदा ता पंजाब है है क्योंकि वचन बंद होया है पूरे देश नो आनकी लाउन दे लई और अज पंजाब दे लोग करना लगता है साथे अनरा यहां पर आवनों लगता है कि पार सरकार ने उनना तका कीता है जड़ाई ऑर्डिनेंस बिल लेके आया है वो किसान विरूदी है और किसान नाल और वले समय दे विच उन्हों मुश्किलां होन गिया खुदकुशी किसान जड़ा लोन दी करके नहीं एह भी कहा जारा है कि और वले समय देविच जड़ा किसान है वो खुदकुशी जड़ाई है इस ओर्डिनेंस बिलनों लाके करेगा अज साथी उमीदा ने सारे ज इवलूशन हुआ था फाइफ फिफ्टी सिक्स्टी स में उसे कारण में उसे कारण पंजब काफी आगे आया आपने कहा पंजब अन दाता है इंडिया का बिलकुल हम लोग बड़े खुश खुशगजार हैं और बहुत बहुत हम लोग के तरफ से सब पंजब में हमारे जो बहाई है किसान बहाई है उनके मेहनत के लिए हम लोग बड़े शुकर गजार हैं कि वो इतना मेहनत करके पुरे देश को अन पहुचाते हैं फूट सिक्यूरिटी देते हैं लेकिन मैं यह कहना चाहता हूं कि इंडिया में पचास साथ साल हो गए कोई अग्रिकल्टर रिफ है कि जो हमारे किसान भाई है जो आज तक मंडी में उपन बाजार में अपना समान नहीं बेच सकते अब उनको यह आजादी होगी कि वो जाके कहीं भी किसी मंडी जहां अच्छा भाव मिल रहा है वहां अपना समान बेचेंगे तो हम लोगा तो यह मानना है कि जितने हमारे किसान हैं, उनको फाइदा होगा, उनको बहतर दाम मिलेगा और उनको अजादी मिलेगी अपना समान बेचना है, अगर मुझे समान मुझे टाविल नाडिग हो बेचना है, एक मिसाल के दोर पर कर रहा हूं, या बिहार हो बेचना है, या दिल्ली हो बेचना है, या हर्याना है है कि लोग को थोड़ा ये लग रहा है कि क्या कुछ नया हो जाएगा जब भी कोई नया चीज होता है तो लोग को मन में शंका होते है क्या सही हो पाएगा या नहीं हो पाएगा मेरे ख्याल से एक बार लोग जब इसको को देख लेंगे कि इसमें उनका फाइदा है उसके वाद से यतना ये प्रोटेस्ट और जो ये चल रहा है प्रोटेस्ट वो बेरेखहल से खतम हो जाएगा कि अपना कोई भी दर्खवास या कोई भी कोशन करना चाहूंदे हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं कि में तो आपके सिवा में हाजिर है यहां पर जब भी कोई समस्या है आपको हमको बताईए हम तो इंपूट भेजते हैं हमेशा और वो इंपूट फिर पॉलिसी के लिए जाता है पॉलिसी जो हम बदनाते हैं उसमें इंपूट यह जाता है उसके लावे हर साल हम प्रवासी भारती दिवस करते हैं उसमें पूरे इंडिया पूरे वर्ल्ड से पूरे दुनिया से हमारे प्रवासी लोग एनराई लोग आ उसे बहुत सारे इशूस प्याइए और इस परकार की चीजे पासपोर्ट वीजा की चीजे सब पर चर्चा होती है और मैंने देखा है कि पिछले तीन-चार साल में बहुत सारे इंपुट्स लिये गए जब लोगों ने जो इंपुट दिया और उसको हम लोग पॉलिसी बना क सब्सक्राइए उससे काफी खुशी है लोग में पासपोर्ट नो लाएके बहुत काला बजारी हों दी है जड़े ट्रेवल एजेंट्स ने या फिर जड़े होर वकवक इमिग्रेशन दा काम कर दे हन ओ कहन दे हन कि पासपोर्ट बनान दे लाई तो आनुपांच हजार डॉ पासपोर्ट बनान दे लाई मैं तो आप सभी लोग आपके मारफत सभी हमारे वीवर्स को दर्शक गन को ये कहरा चाहता हूं आपको अगर पासपोर्ट चाहिए आप सीधा सीधा वेब साइट पे अपलाई करो पासपोर्ट लगाओ जो फीस है पचास सतर पचासी जो भी डॉलर्ट की फीस है और जो आउट सौर्स इंजिक का फीस है वो लेकर उसको जमा करो और आप देखो अप आपिड़र आता है की नहीं आता है अगर उसमें प्रॉब्लम होता है कागज का प्रॉब्लम होता है कभी कूछ समस्या है तो हमारे पास आया आप आप जो पुराना सिस्टम था तो ख़तम हो गया अब जो जिन लोगों ने पहले दिन पहले असाइलम लिया था और उनके पास पुराने पासपोर्ट नहीं दिये समय हो गया वो आके हम apply करके ले सकते हैं अगर आपने foreign passport ले लिया दूसरी बात है फिर तो आपको वीजा मिलेगा लेकिन इंडियन passport के लिए अगर इंडियन national है आप आपने पहले asylum लिया asylum application accept हुआ अगर आप लोग सब जाएं इंडिया in new york.in जो हमारा website है उस पे www. इंडिया in new york.in और प्रमित हमारा एप है उसके मध्यम से आप हमको हमसे जुड़ सकते हैं और कोई शिकायत हो तो हमारा website पे हमारी email दिया हुआ है email पे आप लिखी हम लोग आपको उसको जवाब देगे ठीक है ऐसे की पार्सपोर्ड आते फार्मर्स बिल्नू लाके रंदीर जैस्वाल होनों जड़े से सवाल कीते हैं फिलाल एक ब्रेक लिए मैं थे रुक रहे हैं और जद ब्रेक दो बाद वापिस हमांगा कई सारे होर भी सवाल हन उनना दे होते भी असी चाड़ना पावां साम दर्शकर नों दस्दमा की अखीरला सेग्मेंट है गाए साड़ा जे किसी दे वी कोई सवाल हनो सानू इमेल रही अपने सवाल लेके पेज सक दे हन हर कीरत अट जसब्रोडकासिंग डॉट कॉम इन्फो एड जसब्रोडकासिंग डॉट कॉम दोते असी यह सारे प्रदी प्रबमनु सौल कर सकति हो सरे सकीले संगेंट विच में जरूर जोना चोना और वले समेदे विच वन इत कम्स तो फुल्चर अटिविटिस वन इत कम्स तो बिसने स्ट्रेड समिनार्स वाट विक एट विच्ट रो एंट्ट विच्ट अट इन्यॉर्क डॉट गॉ जहां तक सवाल है संस्कृतिक प्रोग्राम का चुकी कोविड है इस कारण से सब सारे प्रोग्राम जो कॉंसलेट में होते थे और लॉंग आईलेंड और भी सब जगह और जगह न्यूजर्सी और में उस तो थोड़ा सा उसमें ब्रेक लग गया है दिवाली भी लोग अलग तरीके से मना रहे हैं गुर्णानक देव जी का जनम दिन भी आ रहा है तो हम लोग देखेंगे कि किस प्रकार से इसको मना सकते हैं मेरे ख्याल से डिजिटल फॉर्मैट में मनाए या किसी और फॉर्मैट मनाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि सब लोग का सब प्रकरार रहनी चाहिए तो उस कारण से अभी दो अक्टोबर को हम लोग ने गांधी जी का जनल दिन मनाया हंडेंट फिफ्टी गांधी एट हंडेंट फिफ्टी येर्स उसका सेलिबरेशन कई एक शहर में नियॉक पे था नीजर्सी में था बफलो शहर में था तो मुझे लगता है कि औंशे है कि आने वाले दिनों में कई एक समढ़ प्रोग्राम करेंगे और कई एक प्रोग्राम में हम भाग लेंगे लेकिन उसमें लगता है कि डिज्टल फॉर्मैट में कुछ पिर्व ज्यादा रहाfry रहे सारी आनांगेशन हाय कौनानक देवजिदी क्ने सार जब यही सवाल करना चाहांगा सर जेड़ी साथी सिख डाइस पो रहा है ओना दा जेड़ा विश्वाज है का गवर्णमेंट ओफ इंडिया दे प्रती ओंफिडेंस नहीं आप पांदा मैं पहला भी तो पुछ आसी का उदेले सरकार की कम करेगी कॉंसल जर्नल ओफ इंडिया अरंदीर जैसवाल की कम करनेंगे पहली पहला चीज़ तो भी है कि आप सबक से आके आपसे मिलना चाहता हूं गुर्दवारे में आके मत्था टेकना चाहता हूं तीस नवंबर को शायद इस común गुर्णन कडेव जी का जनम दिन है जिसको हम साथ मिलके मनना चाहते हैं और यहां खुशिया है जो हमारे प्रोग्राम है उस से आपको जोड़ना चाहते हैं और आपको दिल से लगाना चाहते हैं ताकि हम लोग मुझे हम लों को बड़ा है पूरे हिंदुस्तान को गर्व है और आज से नहीं पुराने दिनों से आप देखेंगा भारत के अजादी के इतिहास को देख लिए उसमें देखिए शहीद भगत सिंग से लेके सब लोग किस प्रकार से बलिदान दिये और आगे आया उसमें पूरा देश गर्व करता है च राण से हात मिला गर्व कंढे से कंढे मिलागे हम लोग चलेंगे साथ में तो deuts स्वाला देखिए सब्सक्राइब क्रेम करांगा मैं यह कहूंगा कि आप लोग थोड़ा COVID से थोड़ा बचके रहें और घर पे रहें, सुरक्षित रहें, काम भी करें और इंडिया में बहुत सारी चीजे हो रही हैं, एकनॉमिक रिफॉर्म हो रहा है, लेबर रिफॉर्म हो रहा है, टेक्नॉलजी के शेतर में बहुत कुछ ह तो नहीं जो हमारे इंडिया में जो यूथ है वो बहुत सारी नहीं चीज़े कर रहा है उसमें नहीं उर्जा है नया उमंग है उसको देखिए उससे जुड़िये और आप में भी उतना ही उमंग और उर्जा मुझे मुझे देखने को मिलता है दोनों अगर पक्ष मिल जाया आपस में तो क्या कुछ नहीं हो सकता है।